हेलो दोस्तों, welcome back to my channel exam store. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, इससे पहले जो है हम लोग ने राष्ट्रीय जितने भी क्वेश्चन बन रहे थे UPSSSC VDO के एग्ज़ाम में, उससे रिलेटेड मैंने पूरे क्वेश्चन आपको कंप्लीट करा दिए हैं। लगभग आपके 94 या 95 क्वेश्चन थे, इसमें जो है मैंने आपको कंप्लीट करा दिए थे। ये देखिए 95 क्वेश्चन जो है हम लोगों ने दो पार्टों में मिलकर कंप्लीट किया है। अब हम लोग आगे बढ़ने जा रहे हैं नेक्स्ट को, यहाँ से अंतर्राष्ट्रीय जितने भी क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं उसको लेके स्टार्ट करने वाले हैं। तो देर नहीं करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, वीडियो को लाइक कर देंगे। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा और इसमें आपसे पूछा जा रहा है, अप्रैल 2023 में संयुक्त राज्य अमेरिका के राज्य पेंसिल्वेनिया ने किस भारतीय त्यौहार को राष्ट्रीय अवकाश के रूप में घोषित किया है? यानी संयुक्त राज्य अमेरिका के राज्य में एक पेंसिल्वेनिया है, वो किसने भारतीय त्यौहार को राष्ट्रीय अवकाश के रूप में घोषित किया है? तो कौन सा है? दीपावली। याद रखिएगा दीपावली, ठीक है। घोषित तिथि कब है? 26 अप्रैल 2023 को, ठीक है गाइस। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो पेंसिल्वेनिया है उसमें लगभग दो लाख दक्षिण एशियाई मूल के निवासी हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और वहाँ की सीनेट ने दिवाली को आधिकारिक अवकाश के रूप में मान्यता देने के लिए सर्वसम्मति से मतदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड, 2023 में जारी विश्व बैंक के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 रिपोर्ट के अनुसार भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो कौन सी रैंक प्रदान की गई है? थर्टी एटवीं। ये आपको याद रखनी है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो थर्टी एटवीं। और इसके जारीकर्ता कौन है? विश्व बैंक। कौन है? वर्ल्ड बैंक जो है इसका जारी करता है। इसमें टोटल कितने कंट्री हैं तो ये आप याद कर सकते हैं 139 है। और इसका कौन सा एडिशन था? ये सातवां है। अगर बात किया जाए कि भारत की स्थिति कौन सी है तो भारत की अड़तीसवीं स्थिति है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और शीर्ष रैंक पूछा जाए तो कौन है? सिंगापुर है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और अंतिम रैंक की बात किया जाए तो कौन है? लीबिया एवं अफगानिस्तान है। कौन है? लीबिया एवं अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरे में, 2023 में जारी संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष यूएनएफपीए की state of world population report के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी हो गई है? तीसरा क्वेश्चन है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 142.86 करोड़। कितनी हो गई है? 142.86 करोड़, यानी ए ऑप्शन बिल्कुल सही है।
State of world population report 2023 के अकॉर्डिंग भारत की जो जनसंख्या है कितनी हो गई है? एक सौ बयालीस दशमलव आठ छः करोड़ हो चुकी है, ठीक है। इसको जारी कौन करता है? तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। कौन जारी करता है? संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष। सर्वाधिक जनसंख्या वाले देश में पहला कौन आ गया है? भारत है। दूसरा कौन सा है? चीन है। और तीसरा कौन सा है? यूएसए है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ से ये सारे पॉइंट आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है 2023 में NATO North Atlantic Treaty Organization का इकतीसवां सदस्य देश कौन बना है? तो कौन बना है? फिनलैंड। फिनलैंड की राजधानी क्या होती है? हेलसिंकी, ठीक है, इसको याद रखिएगा। तो कौन बना है इकतीसवां सदस्य देश? तो फिनलैंड बना है, ठीक है, जिसे हजारों झीलों का कहा जाता है, ठीक है। नाटो का इकतीसवां सदस्य देश कौन सा है? फिनलैंड है। कौन है? फिनलैंड। इसको आपको याद रखना है। नाटो की आधारशिला कब रखी गई है? चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। कब? चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। नाटो का अगर बात की जाए तीसवां सदस्य कौन बना था? तो उत्तरी मैसेडोनिया। इकतीसवां कौन बना है? फिनलैंड बना है। नाटो की अगर आपको सदस्य प्राप्त करने के लिए क्या प्रावधान है? तो उत्तरी अटलांटिक संधि के अनुच्छेद 10 में जो है वर्णित है। नाटो का मुख्यालय कहाँ है? हेडक्वार्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। तो कहाँ है? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। कहाँ पे? ब्रुसेल्स, बेल्जियम में नाटो का ये जो है हेडक्वार्टर है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पांचवें में आपसे पूछा जा रहा है 2023 में उड़ीसा का कौन सा जिला टाइम पत्रिका के 50 महानतम संस्थानों की सूची 2023 में शामिल किया गया है? तो कौन शामिल किया गया है? मयूरभंज। इस इम्पोर्टेंट है, इसको याद जरूर रखिएगा कि उड़ीसा का कौन सा जिला यानी डिस्ट्रिक्ट है जो टाइम पत्रिका के 50 महानतम स्थानों की सूची में शामिल किया गया है? तो मयूरभंज। कौन सा है? मयूरभंज। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि केंद्र शासित प्रदेश कौन शामिल हुआ है? लद्दाख है, और वहीं उड़ीसा का मयूरभंज जिला जो है शामिल किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है 2023 में जारी वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो कौन सी? तेरहवां रैंक जो है प्रदान की गई है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक में, ठीक है। इसके जारीकर्ता कौन है? तो Institute for Economics and Peace. कौन करता है? Institute for Economic and Peace जो है वैश्विक आतंकवाद सूचकांक जारी करता है। और इसका ये कौन सा एडिशन था? संस्करण दसवां था। इसमें टोटल कितने देश हैं? तो एक सौ तिरसठ देश हैं।
अगर पूछा जाए आतंकवाद से प्रभावित देश कौन से हैं तो इकहत्तर देश हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, चीन, भूटान, सिंगापुर, कुवैत आदि। और इसमें अगर बात की जाए तो भारत का कौन सा स्थान है? तेरहवां। अप्रभावित, सॉरी यहाँ गाइस, यहाँ पे पूछ रहे हैं आतंकवाद से अप्रभावित देश कौन से हैं, तो चीन है, भूटान है, सिंगापुर है और भारत का स्थान कौन सा है? तेरहवां है। वही बात किया जाए आतंकवाद से सर्वाधिक प्रभावित देश कौन से हैं, तो सबसे ज़्यादा अफगानिस्तान है, उसके बाद बुर्किना फासो है, उसके बाद सोमालिया है, माली है, सीरिया है, ठीक है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है। इनकी कैपिटल और करेंसी भी आपको याद होना चाहिए अफगानिस्तान का, ठीक है। एक मिनट गाइस, तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें बात किया जाए और यहाँ पे ब्रिक्स की क्या हालत है आप देख सकते हैं। ब्राज़ील 85 पे है, रूस 45 पे, भारत 13 पे है, चीन 93 पे है और दक्षिण अफ्रीका 79 पे है। सेवेंथ क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है मार्च 2023 में Stockholm international peace research institute यानी सिपरी द्वारा जारी trades and international arms transfer report 2022 के अनुसार शीर्ष तीन आयातक देश में कौन शामिल नहीं है। क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कौन नहीं है, तो डी ऑप्शन यानी जर्मनी जो है वो सिपरी द्वारा जितने भी होते हैं उसमें ये शीर्ष तीन देशों में शामिल नहीं है। हथियारों के व्यापार पर सिपरी की रिपोर्ट, इसमें कौन जो है आयातक देशों में शामिल नहीं है? जर्मनी नहीं है। इसको जारी करता कौन है? तो Stockholm international peace research institute, ठीक है, सिपरी का ये। गत फाइव वर्षों में वैश्विक हथियार निर्यात की शीर्ष हिस्सेदारी किसकी है? यहाँ पे देख सकते हैं, पहला जो है संयुक्त राज्य अमेरिका का, कितना है इसका निर्यात? फोर्टी परसेंट। सेकंड में रूस है, तीसरे पे फ्रांस, चौथे पे चीन, पांचवें पे जर्मनी है। तो पहला कौन हो जाएगा? अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन, जर्मनी। अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन, जर्मनी। और यहाँ पे आयात में अगर बात किया जाए तो भारत है ग्यारह परसेंट के अकॉर्डिंग, सऊदी अरब है नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट, उसके बाद कतर है, ऑस्ट्रेलिया है और चीन है। ये आपको याद रखना, आयात में शीर्ष हिस्सेदारी किसका है और निर्यात में शीर्ष हिस्सेदारी किसका है। नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं और इसमें आपको बताना है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है। तो 126वीं, कौन सी 126 रैंक जो है भारत को वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में जो है प्रदान की गई है। अब इससे क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसको जारी कौन करता है, ये कौन सा एडिशन है, इसमें टोटल कौन से देश सबसे शामिल है, मतलब कितने देश, और साथ में ये पूछा जा सकता है कि शीर्ष तीन कौन से देश हैं, ये आप बता दीजिए। तो चलिए हम लोग सारे देखते हैं।
इसके जारीकर्ता कौन है? UN sustainable development solution network है। कौन है? UN sustainable development solution network जो है ये वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जो है जारी करता है। इसका कौन सा एडिशन है? ग्यारहवां एडिशन है और इसमें टोटल 137 जो है कंट्री शामिल है। अब बात करते हैं शीर्ष तीन देश कौन है? फिनलैंड, जिसकी राजधानी मैंने हेलसिंकी आपको बताई थी, वो है। उसका उसके बाद से सेकंड बात किया जाए तो डेनमार्क है और थर्ड जो है आइसलैंड है। कौन है? आइसलैंड। ये आपको याद रखने, ठीक है। ये शीर्ष तीन देश हैं और नीचे से देखिए अंतिम तीन देश कौन होंगे, क्योंकि आतंकवाद सबसे ज़्यादा है तो अफगानिस्तान हो जाएगा, लेबनान हो जाएगा और सियरा लियोन हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है आपके लिए भारत की रैंकिंग कितनी है? 126वीं और स्कोर आपको याद रखना नहीं है वैसे, पिछले वर्ष 136वीं थी, इस बार कितनी है? 126वीं है। और वहीं बात किया जाए अपने पड़ोसी देशों की तो चीन जो है चौंसठवीं पे है, श्रीलंका एक सौ बारहवीं, पाकिस्तान 108 पे है, नेपाल की अठहत्तरवीं है और बांग्लादेश की एक सौ अठारहवीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपकी भारत के पड़ोसी देश हैं, बचपन में एम बी ए, उसके द्वारा जितने भी ये हैं उनकी रैंक प्रदान की गई है, वो आपको देखने को मिल जाएगा। नाइन्थ क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2023 में जारी लेगाटम समृद्धि सूचकांक यानी लेगाटम प्रॉस्पेरिटी इंडेक्स 2023 के अनुसार शीर्ष स्थान प्राप्त करने वाला देश कौन सा है? तो डेनमार्क है। कौन है? डेनमार्क। ये आपको याद रखना है। इसके भी जारी करता कौन है? अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन लेगाटम इंस्टीट्यूट। इसका कौन सा एडिशन है? सोलहवां है। इसमें टोटल कितने कंट्री शामिल थे? 167 कंट्री जो है शामिल है। और भारत का स्थान कौन सा है? 103वां है। कौन सा है? 103वां। और पूछा जाए विश्व का सर्वाधिक समृद्ध क्षेत्र कौन सा है? तो पश्चिमी यूरोप है। कौन है? पश्चिमी यूरोप। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे पहला आपको पता ही है शीर्ष स्थान कौन है? डेनमार्क है, सेकंड पे स्वीडन है, थर्ड पे नॉर्वे है। पूरा नहीं आपको याद करना है, ठीक है। और अंतिम कौन सा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाए, अंतिम कौन सा है प्राप्तकर्ता? दक्षिणी सूडान। कौन है? दक्षिणी सूडान। टेंथ क्वेश्चन में पूछा जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान रहा है? तो कौन सा है? बयालीसवां स्थान रहा है। कौन सा रहा है गाइस? बयालीसवां स्थान रहा है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक सूचकांक, ठीक है। इसके जारीकर्ता कौन है? तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स से संबंध ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर, ये जो है इसको जारी करता है।
इसका कौन सा एडिशन है? ग्यारहवां एडिशन है। और इसमें कितने देश शामिल हैं? तो विश्व की पचपन अर्थव्यवस्थाएँ जो है इसमें शामिल हैं। वहीं प्राप्तकर्ता की बात किया जाए, शीर्ष तीन देश कौन है? तो पहला हो जाएगा यूएसए, उसके बाद यूके यूनाइटेड किंगडम और तीसरा फ्रांस हो जाएगा। और अंतिम प्राप्त देश कौन से है? वेनेजुएला, ठीक है। उसके बाद से रूस है, उसके बाद से अल्जीरिया है। ये आपको याद रखना है। इलेवेंथ क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार बोध सूचकांक यानी करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2022 में कौन सा देश जो है शीर्ष पाँच में शामिल नहीं है? आपसे पूछ रहा है टॉप रैंकर में जो है पाँच में से कौन शामिल नहीं है? तो दक्षिण अफ्रीका। कौन है? भ्रष्टाचार बोध सूचकांक में कौन शामिल नहीं है? तो दक्षिण अफ्रीका। इसकी जारीकर्ता कौन है गाइस? तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। कौन है? ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। और इसका एडिशन कौन सा है? अट्ठाईसवां है। इसमें टोटल कितने कंट्री शामिल है? 180 कंट्री जो है शामिल है। और भारत का स्थान कौन सा है? पचासीवां है, 85, ठीक है। 2021 सूचकांक में भी पचासी था और इस बार भी कितना है? 85 है। यानी भ्रष्टाचार में अगर आप देखोगे तो दोनों साल सेम है, 85। सबसे कम भ्रष्टाचार वाले देश कौन से हैं? डेनमार्क है। कौन है? डेनमार्क। उसके बाद से फिनलैंड है, न्यूजीलैंड है, नॉर्वे है और सिंगापुर। सर्वाधिक भ्रष्टाचार वाले तीन देश कौन से हैं? तो सोमालिया, उसके बाद सीरिया है, उसके बाद दक्षिण सूडान है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, सर्वाधिक भ्रष्टाचार वाले देश। नेक्स्ट यहाँ पूछा जा रहा है 2023 में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो कौन सी है? 85वीं, यानी भारत को जो है पचासवीं रैंक प्रदान की गई है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। अब इसको जारी कौन करता है ये आपको देखना है, इंडेक्स में कितने लोग शामिल हैं। तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स यह जानकारी प्रदान करता है कि एक विशेष देश का पासपोर्ट धारक कितने देशों में बिना पूर्व वीजा के यात्रा कर सकता है, ठीक है। तो ये इससे पता चलता है। बाकी यहाँ पे देखिए कौन से इंडेक्स में शामिल है, टोटल एक सौ निन्यानवे विभिन्न पासपोर्ट की वीजा मुक्त पहुँचे, यानी शीर्ष पाँच जो है अगर बात किया जाए पावरफुल पासपोर्ट कौन सा है, पहले पे जापान है जिसकी रैंक वन है, वहीं दूसरे पे बात किया जाए सिंगापुर और साउथ कोरिया है। कौन है? सिंगापुर और साउथ कोरिया। तीसरे पे जर्मनी, स्पेन है और चौथे पर बात किया जाए फिनलैंड, इटली और लग्जमबर्ग है और पांचवें पे अगर आप देखोगे तो नीदरलैंड और स्वीडन है, ठीक है। और वहीं भारत की स्थिति मैंने आपको बताई कितनी है, इसकी रैंक 85 है। कितने देशों में वीज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी? 59 देशों में जो है आपको वीज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अन्य ये महत्वपूर्ण है, ये आप लोग देख लीजिएगा।
ये पूछा जा सकता है हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जो है पहली बार कब जारी किया गया था? 2006 में। कब? 2006 में, 2006 में जो है पहली बार जारी किया गया था। 2023 में जारी मानव स्वतंत्रता सूचकांक ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो कौन सी की गई है? एक सौ बारहवां, यानी मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो एक सौ बारहवां रैंक जो है प्रदान की गई है। इसके जारीकर्ता कौन है? वाशिंगटन डीसी कैटो इंस्टीट्यूट और कनाडा के फ्रेजर इंस्टीट्यूट द्वारा जो है मानव स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया जाता है। इसका कौन सा एडिशन है? आठवां एडिशन है। और इसमें टोटल कितने कंट्री शामिल है? 165 कंट्री जो है इसमें शामिल है। अब शीर्ष तीन देश कौन है? तो पहला हो जाएगा स्विट्जरलैंड, दूसरा हो जाएगा न्यूजीलैंड और तीसरा एस्टोनिया है। कौन है? एस्टोनिया। और मानव स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की कौन सी रैंक है? एक सौ बारहवां है। कौन सा है? एक सौ बारहवां। अंतिम तीन देश की बात किया जाए तो सीरिया है, यमन है और वेनेजुएला है। ये आपको याद रखना है। फोर्टीन क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है Time Higher Education World University Ranking 2023 में किस विद्यालय को शीर्ष रैंक प्रदान की गई है? तो किसको? यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड यूके, यानी डी ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। यानी जो उत्तरा, उत्तराखंड आ रहा है आपका जो है यूनाइटेड किंगडम है, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, वहाँ के जो है इसको शीर्ष रैंक जो है प्रदान किया गया है Times Higher Education World University Ranking में। अगर बात किया जाए जारीकर्ता कौन है तो टाइम्स हायर एजुकेशन। इसमें रिपोर्ट का आधार क्या रहता है? तेरह मानकों पर जो है आधारित कर बन जो है शामिल होता है, उसी के अकॉर्डिंग इसको बनाया जाता है। शीर्ष स्थानों की रैंकिंग किया जाए तो पहला कौन सा हो जाएगा? यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड यूके का, दूसरा हो जाएगा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका का है, और तीसरा यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज ये भी यूके का है, और चौथा स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका का। भारत की अगर बात किया जाए तो कितनी है? पचहत्तर, और पिछले साल कितनी थी? सेवेंटी वन यानी इकहत्तर थी। अगर यहाँ पे देखा जाए कि भारत का कौन सा इसमें शामिल था तो Indian Institute of Science IISc Bengaluru जो है शीर्ष स्थान पर रहा है। वहीं अगर बात किया जाए तो ढाई सौ संस्थानों में भारत का कोई भी संस्थान शामिल ही नहीं है, ठीक है। पंद्रहवें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2022 में जारी वैश्विक बीमा विमानन सुरक्षा रैंकिंग में शीर्ष स्थान कौन सा देश है? तो किसका देश है? सिंगापुर का है। किसका है? सिंगापुर का। ये आपको याद रखना है कि वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग 2022 में शीर्ष स्थान कौन से देश में है? तो सिंगापुर में।
इसके जारीकर्ता कौन से हैं? तो जारीकर्ता इसके हो जाएंगे अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन। टोटल इसमें कितने कंट्री शामिल है? 187। और सम्मिलित इसमें अगर बात किया जाए शीर्ष रैंक किसके हैं तो सिंगापुर है, यूएई है और दक्षिण कोरिया है। और भारत की रैंक की बात किया जाए तो 48 है, कितनी है? 48वीं है। और जॉर्जिया के साथ यानी जॉर्जिया की भी 48 ही होगी। भारत के पड़ोसी देश की बात किया जाए तो चीन की उनचासवीं है, पाकिस्तान की सौवीं है। नेक्स्ट सिक्सटीन क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स, ठीक है, ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2022 में विश्व के किस शहर को रहने की दृष्टि से सबसे बेहतर माना गया है? तो किसको? ऑस्ट्रिया की जो राजधानी है वियना को। किसको? वियना को। ये आपको याद रखना है। इसको जो है ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स में सबसे बेहतर माना गया है। विश्व के शहर की रहने की दृष्टि से सबसे बेहतर किसको माना गया है? वियना को। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके जारीकर्ता कौन है? इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंट यूनिट। कौन है? इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंट यूनिट। टोटल इसमें कितने जो है शहर शामिल है? 173 जो है इसमें शहर शामिल है। अब देखिए पांच रहने योग्य शीर्ष कौन कौन से हैं, ठीक है। शहर की बात किया जाए तो पहला तो वियना हो जाए जो कि ऑस्ट्रिया का है, सेकंड डेनमार्क का कोपेनहेगन हो जाएगा, स्विट्जरलैंड का ज्यूरिख है, और वही बात किया जाए कनाडा का कैलगरी है और कनाडा का वैंकूवर है। तो ये पांच ऐसे जगह हैं जहां रहने योग्य हैं, ठीक है, और ये पांचों को क्या है, टॉप शीर्ष हैं। और बात किया जाए भारत के शहरों की रैंकिंग तो दिल्ली का कौन सा है एक सौ चालीसवीं तथा मुंबई कौन सा है एक सौ इकतालीसवीं। तो यहाँ पे अगर भारत की बात किया जाए ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स में तो कौन सा है? दिल्ली एक सौ चालीसवीं पे है और वहीं मुंबई एक सौ इकतालीसवीं पे है। रहने योग्य अंतिम पांच सबसे कम उपयुक्त शहर कौन से हैं? तो एक सीरिया का दमिश्क है और उसके बाद नाइजीरिया का लागोस है और लीबिया का त्रिपोली है और अल्जीरिया का अल्जीरियस है, ठीक है। सेवनटीन क्वेश्चन में पूछा जा रहा है world wide cost of living index 2022 के अनुसार रहने योग्य विश्व का सबसे महंगा शहर क्या पूछा रहा है, सबसे कॉस्टली सिटी कौन सी घोषित की गई है? तो सिंगापुर न्यूयॉर्क। किसको की गई है? सिंगापुर न्यूयॉर्क को जो है सबसे महंगा शहर घोषित किया गया है। World wide cost of living index जो है जारी करता है कौन है? इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट इसको जारी करता है। टोटल इसमें कितने शहर शामिल हैं? एक सौ बहत्तर। और तीन अगर पूछा जाए कॉस्टली जो है सिटी कौन से है महंगे शहर, तो न्यू न्यूयॉर्क और सिंगापुर संयुक्त रूप से जो है हंड्रेड स्कोर पे है। वही बात किया जाए इजराइल का तेल अवीव जो है 99 पे और हांगकांग की बात किया जाए 98 पे। ये शीर्ष तीन महंगे शहर है।
और अंतिम तीन सस्ते शहर कौन से हैं? जैसे सस्ता आप लोगों को सलमान खान, शाहरुख खान देखने को मिल जाता है या कोई भी दिख जाता है, उसी तरीके के सस्ते तीन शहर कौन से हैं? एक तो सीरिया का दमिश्क हो जाएगा, वहीं लीबिया का त्रिपोली हो जाएगा, ईरान का तेहरान हो जाएगा। और भारत के शहर कौन कौन से हो जाएंगे? अहमदाबाद जो है एक सौ पैंसठवें के हो जाएंगे, चेन्नई के एक सौ चौंसठवें हो जाएंगे और बेंगलुरु के एक सौ इकसठवें हो जाएंगे। आगे बात करते हैं अट्ठारहवें क्वेश्चन में। 2022 में द इकोनॉमिस्ट द्वारा जारी वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? तो कौन सा स्थान है? अड़सठवां स्थान है। कौन सा है गाइस? 68 है। याद रखना है कि द इकोनॉमिक्स द्वारा जारी वैश्विक सुरक्षा सूचकांक में भारत का कौन सा स्थान है? अड़सठवां स्थान है। इसको जारी करता कौन है? द इकोनॉमिक्स इम्पैक्ट, ठीक है। ये ब्रिटिश एक साप्ताहिक है। इसका एडिशन कौन सा है? ग्यारहवां है। टोटल इसमें कंट्री कितने हैं? 113 कंट्री जो हैं। और टॉप पे बात किया जाए तो कौन है? फिनलैंड है, उसके बाद आयरलैंड है, उसके बाद से नॉर्वे है, ठीक है। ये शीर्ष तीन देश हो गए। उसके बाद से अंतिम तीन देश कौन से हो जाएंगे? यमन हो जाएगा, हैती हो जाएगा और सीरिया हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। भारत का प्रदर्शन मैंने आपको बताया है कि भारत का स्कोर जो है 58.9 है और वहीं अल्जीरिया के साथ संयुक्त रूप से अड़सठवें स्थान पर है भारत, ठीक है। 2022 में क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2023 जारी की गई है। किस भारतीय संस्थान ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो किसने किया है? आईआईटी बॉम्बे ने। किसने? आईआईटी बॉम्बे ने जो है शीर्ष स्थान प्राप्त किया है क्यूएस इंडिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में। इसका जो है देखिए एडिशन कौन सा रहा है? पंद्रहवा रहा है। सर्वाधिक शामिल संस्थान कितने हैं? सात सौ सत्तावन है। और सर्वाधिक रैंकिंग की बात किया जाए तो चीन जो है मुख्य भूमि है, इसमें टोटल 128 स्थान संस्थान है इसके। भारत के 118 है, जापान के 106 है, दक्षिण कोरिया के 88 है। अब शीर्ष संस्थान में आप देखेंगे तो कौन हो जाएगा? पेकिंग यूनिवर्सिटी जो है वो कहाँ की है? चीन की। और नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर हो जाएगा, शिन्हुआ यूनिवर्सिटी बीजिंग चीन की हो जाएगा। वहीं शीर्ष स्थान अगर भारतीय देखा जाए तो कौन है? आईआईटी बॉम्बे जिसका चालीसवां है, आईआईटी दिल्ली 46, आईआईएससी बेंगलुरु जो बावनवा है, आईआईटी मद्रास, आईआईटी खड़गपुर है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन में शीर्ष स्थान में कानपुर भी दे सकता है, इसको आपको ध्यान रखना है कि कानपुर इसमें नहीं है। तो इस रैंकिंग में टॉप 100 में 11 और टॉप 200 में 19 भारतीय शिक्षण संस्थान जो है शामिल है। नवंबर 2022 में जारी जलवायु परिवर्तन सूचकांक में 2023 में भारत किस स्थान पे है? तो आठवें हैं, यानी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में तो भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का जो है आठवां स्थान है। अब इसके प्रकाशनकर्ता कौन है? German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल के द्वारा। टोटल कंट्रीज में कितने हैं? सिक्सटी थ्री है, ये आपको याद रखना है। और ये जलवायु प्रदर्शन सूचकांक के चार मानक होते हैं या संकेत होते हैं, इसी के आधार पे जो है दिया जाता है। पहला, ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन जो है फोर्टी परसेंट, वहीं नवीकरणीय ऊर्जा की बात किया जाए ट्वेंटी परसेंट, ऊर्जा का उपयोग किया जाए ट्वेंटी परसेंट और जलवायु नीति जो है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। शीर्ष देश कौन से हैं इसमें? डेनमार्क है, डेनमार्क चौथे, स्वीडन पांचवें हैं, यानी किसी को टॉप नहीं मिला है। डेनमार्क चौथे पे है, स्वीडन पांचवें पे है। अंतिम तीन देश कौन है? ईरान, सऊदी अरब, कजाकिस्तान है। वहीं भारत की रैंकिंग की बात की जाए आठवीं है, ठीक है। अंतिम तीन देश कौन है? चीन है, रूस है, अमेरिका है। सॉरी सॉरी अंतिम नहीं, अन्य देशों की रैंकिंग की बात किया है, ठीक है। अंतिम तीन देश तो मैंने आपको ऊपर बताया है, ईरान है, सऊदी अरब, कजाकिस्तान है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन, इसमें मैं आपको टोटल थर्टी क्वेश्चन कराऊंगा। 2022 में नाइट फ्रैंक द्वारा जारी prime global cities index Q three दो हज़ार बाईस में किस शहर को शीर्ष स्थान मिला है? तो किसको मिला है? दुबई को। यानी प्राइम ग्लोबल सिटीज़ इंडेक्स जो है इसमें किस शहर को शीर्ष स्थान मिला है? दुबई को मिला है, ठीक है। इसके जारीकर्ता कौन है? नाइट फ्रैंक है। कौन है? नाइट फ्रैंक। इसमें टोटल कितने शहर शामिल है? 45 पे शीर्ष तीन स्थान कौन है? दुबई है, यूएसए का मियामी है और जापान का टोक्यो है, ठीक है। भारत की बात किया जाए तो कौन सा है? भारत में जो है मुंबई है जिसकी रैंक 22 है, वहीं बेंगलुरु की 27 और दिल्ली की 36 है। स्वच्छता सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 में एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में किस शहर को स्वच्छतम शहर का पुरस्कार दिया गया है? तो ये तो हर बच्चे को पता होगा किसको, इंदौर को। किसको? इंदौर, जो कि एमपी में है। इसको जो है एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में स्वच्छ सर्वेक्षता पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है। अब इसके जारीकर्ता कौन है? आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय। कुल शहर इसमें कितने शामिल हैं? तो चार हज़ार तीन सौ पचपन है, ठीक है। अब एक लाख से अधिक जनसंख्या की श्रेणी में स्वच्छ शहर कौन कौन से हैं? इंदौर है, सूरत है, नवी मुंबई और विशाखापट्टनम। वहीं बात किया जाए एक लाख से कम जनसंख्या की श्रेणी में कौन कौन से हैं? तो पंचगनी है महाराष्ट्र का, पाटन है छत्तीसगढ़ का, कराड़ है महाराष्ट्र का, लोनावाला है महाराष्ट्र का।
एक लाख से कम जनसंख्या की श्रेणी में स्वच्छ शहर है, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात किया जाए एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले गंगा टाउन का पुरस्कार किसे मिला है? हरिद्वार को मिला है, वाराणसी को और ऋषिकेश को। और एक लाख से कम जनसंख्या वाले गंगा टाउन का शहर पुरस्कार किसको मिला है? बिजनौर, कन्नौज और गढ़मुक्तेश्वर को। ये आपको याद रखना है, ठीक है। अन्य महत्वपूर्ण ये देखिए, इंदौर को जो है देश का पहला सेवन स्टार कचरा मुक्त शहर घोषित किया गया है। सूरत, भोपाल, नवी मुंबई, मैसूर, विजयवाड़ा, तिरुपति को जो है फाइव स्टार अभी रैंकिंग प्रदान की गई है रेटिंग। तो सेवन स्टार किसको प्राप्त किया गया है? इंदौर को फाइव स्टार, सूरत, भोपाल, नवी मुंबई, मैसूर, विजयवाड़ा एवं तिरुपति को। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2022 में प्रकाशित वैश्विक नवाचार सूचकांक ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? तो चालीसवीं रैंक प्रदान की गई है। तो भारत को कौन सी रैंक प्रदान की गई है? चालीसवीं। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन में इसका कौन सा एडिशन है? फिफ्टीन है। इसका प्रथम संस्करण कब किया गया था? 2007 में, ठीक है। इसमें रैंकिंग प्रदत्त है 132 अर्थव्यवस्थाओं को और भारत का स्थान कौन सा रहा है? 40, ये याद रखनी है। और 2021 में कौन सा था? 46 था। शीर्ष पांच अर्थव्यवस्थाएं किसकी हैं? तो यहाँ पे देखिए स्विट्जरलैंड का, उसके बाद संयुक्त राज्य अमेरिका का, स्वीडन का, यूनाइटेड किंगडम का और नीदरलैंड का। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि अभी हाल ही में जो है यूपीएससी एग्ज़ाम कंडक्ट कराया है और बहुत सारे लोग जो थे वो सोच रहे थे एलिमिनेशन मेथड लगा के जो है हम काफ़ी अच्छा पेपर कर पाएंगे, लेकिन इस बार उसने ऐसा गेम खेल दिया, एलिमिनेशन मेथड ही हटा दिया, ठीक है। जैसे पहले ऑप्शन में मान लीजिए आपके सामने ए बी सी डी लिखा है, तो उसमें लिखा रहता था कि जैसे कि ऑप्शन में कि बी एन सी सही है, पहले लिखा रहता था कि इसमें ए व बी सही है या फिर डी सही है, या ये इस तरीके से आता था। लेकिन इस बार उसने क्या कर दिया, एक सही है, दो सही है, तीन युग्म सही है या चारों सही है। तो इसमें आप ये नहीं कंफर्म कर पाएंगे कि ये सही है या नहीं। अगर आपको पता चल गया कि ये गलत है, अगर जिस जिस ऑप्शन में ए रहता है वो आप इसको क्या कर सकते थे, कट कर सकते थे। लेकिन अब उसने यही सिस्टम ही हटा दिया कि ए गलत है, वो डायरेक्ट कर दिया पहला युग्म सही है, दूसरा युग्म सही है, या तीनों सही हैं या चारों सही हैं। तो इस तरह आप एलिमिनेट नहीं कर पाएंगे। इसमें अगर आपको चारों जो है ऑप्शन की अच्छे से जानकारी नहीं होंगी तो आप नहीं कर पाओगे। और पहले होता था मान लीजिए ए ऑप्शन गलत है तो जिस जिस ऑप्शन में ए ऑप्शन गलत है तो उसको आप एलिमिनेट कर पाते थे, ठीक है, एक ही ऑप्शन से। लेकिन इस बार ऐसा नहीं किया गया। आप लोग एक बार पेपर उठा के देखिए जरा, बहुत लोगों के पसीने छूट चुके हैं इस बार। आगे हम लोग बात करते हैं गाइस, ट्वेंटी थ्री हम लोग का हो चुका है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, ये इंपॉर्टेंट है। स्विट्जरलैंड लगातार बारहवें वर्ष विश्व की सर्वाधिक नवाचारी अर्थव्यवस्था है। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 2022 में प्रकाशित वैश्विक भूख सूचकांक ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो 107वीं रैंक है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, 107वीं है। इसके जारीकर्ता कौन है? कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर हेल्प द्वारा जो है संयुक्त रूप से। इसका एडिशन कौन सा है? 17 है। और इसका विषय क्या है? खाद्य प्रणाली या रूपांतरण एवं स्थानीय प्रशासन, food system transformation and local governance. और इसके चार के संकेतक होते हैं, एक होता है अल्प पोषण, ठीक है, इसको आपको याद रखना अंडर न्यूरिशमेंट। उसके बाद बाल दुबलापन, चाइल्ड वेस्टिंग, ठीक है, और तीसरा है बॉल बाल ठिगनापन यानी चाइल्ड स्टनिंग, और चौथा है बाल मृत्यु दर, चाइल्ड मोर्टेलिटी, ठीक है। ये चार जो है आपको देखना है। अल्प पोषण हो गया, अंडर न्यूरिशमेंट हो जाएगा, ठीक है, और बाल दुबलापन चाइल्ड वेस्टिंग हो जाएगा, और बाल ठिगनापन हो जाएगा चाइल्ड स्टेंटिंग, ठीक है, स्टेंटिंग, और चौथा हो जाएगा चाइल्ड मोर्टेलिटी, बाल मृत्यु दर। इसमें जीरो जो पाता है सबसे अच्छा स्कोर होता है, हंड्रेड जो पाता है सबसे खराब स्कोर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे भूखमरी के आप देख सकते हैं स्कोर पाँच रैंकिंग दिया गया है। निम्न में कौन होगा जिसका स्कोर 9.9 या उससे कम होगा, मध्यम में यानी मॉडरेट में कौन आएगा, तो मॉडरेट में 10 से 19.9 में आएंगे। गंभीर यानी सीरियस हालत में कौन आएगा जिसका 20 से ऊपर और 34.9 तक होगा। भयावह यानी अलार्मिंग कंडीशन है वो 35 से 49 के बीच में आएगा। चरम भयावह या एक्सट्रीमली अलार्मिंग कब आएगा, जो 50 से अधिक होगा, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे देखिए बात किया जाता है चरम भयावह की स्थिति में शामिल कोई भी देश इस वर्ग में शामिल नहीं है, ठीक है, ये आपको याद रखना। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में सोमालिया था लेकिन अब नहीं है, ठीक है। भारत की रैंक की बात किया जाए तो 107वीं स्कोर है, ठीक है। और भारत की रैंक अगर 2021 में 101वीं थी और 2020 में 94, लेकिन इस बार कितनी है, 107 है। अंतिम पांच देश कौन है, चाड है, कौन है, चाड है। उसके बाद डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो है, मेडागास्कर है, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक है और यमन है। वहीं बात किया जाए भारत के पड़ोसी देशों की स्थिति तो श्रीलंका, श्रीलंका है, म्यांमार है, नेपाल है, बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान है। ब्रिक्स देशों की ये संख्या आप लोग देख सकते हैं कि क्या स्थिति रही है।
नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। मानव विकास सूचकांक एच डी आई 2021-22 में कौन सा देश शीर्ष स्थान पे है? तो कौन सा है? स्विट्जरलैंड। कौन सा है? स्विट्जरलैंड जो है मानव विकास सूचकांक एच डी आई में जो है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में कौन सा शीर्ष स्थान पे है? स्विट्जरलैंड है। तो पहले पे स्विट्जरलैंड है। टोटल कंट्री कितने हैं इसमें शामिल देश है? 191 है। रिपोर्ट का नाम क्या है? तो यहाँ पे देखिए अनसर्टेन टाइम्स अनसेटल्ड, ठीक है, lives shaping and our future in a transforming world. और इसके प्रकाशनकर्ता कौन है? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम UNDP, United Nation Development Programme जो है इसको प्रकाशन करता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं निम्नतम पांच देश कौन से है? बुरुंडी है, बुजुम्बुरा जिसकी राजधानी है, मध्य अफ्रीकी गणराज्य, नाइजर है, चाड है और दक्षिण सूडान है। भारत की रैंकिंग क्या है? तो भारत की 132वीं रैंकिंग है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। पड़ोसी देशों का आप लोग देख लीजिए क्या है। एच डी आई का आकलन कैसे किया जाता है? तो यहाँ पे आपको सबसे पहले जीवन प्रत्याशा सूचकांक दिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद शिक्षा सूचकांक एजुकेशन इंडेक्स देखा जाता है। और इसमें देखिए स्कूल अवधि के औसत 25 वर्ष, वयस्क द्वारा स्कूल में बिताए गए वर्ष, आय सूचकांक देखा जाता है, यानी तीन है, इनकम जो है इंडेक्स देखा जा सकता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, विश्व आर्थिक मंच वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक the global gender gap index 2022 के संबंध में विचार कीजिए। तो इसका सभी सही है ऑप्शन डी, यानी इस सूचकांक में आइसलैंड, फिनलैंड, नॉर्वे को जो है क्रमशः पहला, दूसरा और तीसरा स्थान जो है प्राप्त किया गया है, ठीक है। वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक में जो है टॉप किसको प्राप्त किया गया है? आइसलैंड, फिनलैंड, नॉर्वे को जो है पहला, दूसरा, तीसरा प्राप्त हुआ है। इस सूचकांक में अफगानिस्तान, पाकिस्तान, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य को अंतिम तीन स्थान प्राप्त हुआ है। और इस सूचकांक में शामिल कुल 146 देशों ने जो है भारत को 135वां स्थान मिला है। टोटल 146 देश थे जिसमें भारत को जो है 135वां स्थान मिला है। ऑल ऑप्शन जो है करेक्ट है, इसको आपको याद रखना है। इसको जारी कौन करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। ये मैंने आपको बता दी, ये पहले से ही पढ़ चुका हूँ, अब बार बार आप लोग इसको मत पढ़िए। नेक्स्ट 27 में पूछा जा रहा है, इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2022-21 में भारत के किस राज्य को शीर्ष स्थान प्राप्त किया गया है? इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, तो इसको जारी करता कौन है? नीति आयोग। नीति आयोग का आपको फुल फॉर्म याद होना चाहिए, national institute for transforming India.
इसका कौन सा एडिशन है? ये तीसरा है। और इसमें अगर बात किया जाए तो कौन सा जो है शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? कर्नाटक ने। किसने? कर्नाटक ने। बहुत नाटक करता है कर्नाटक, इसलिए इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में टॉप रैंक में जो है शीर्ष स्थान प्रदान किया गया। अब सूचकांक की श्रेणियां हैं प्रमुख राज्य, केंद्र शासित और उत्तर पूर्व के राज्य। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइस पूरा जो है, अगर बात किया जाए प्रमुख राज्यों की शीर्ष रैंकिंग, कर्नाटक है, तेलंगाना, हरियाणा, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पंजाब और उत्तर प्रदेश का कौन सा है? सातवां है इसमें, याद रखिएगा, इसलिए ये बताना जरूरी था, ठीक है। और वहीं केंद्र शासित प्रदेश की अगर बात किया जाए तो कौन हो जाएगा? चंडीगढ़, दिल्ली, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। और पहाड़ी राज्यों की बात किया जाए तो मणिपुर, ठीक है, जहाँ मणि है उसके बाद उत्तराखंड जाइए, मेघालय जाइए। 28 क्वेश्चन में पूछा जा रहा है विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2022 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो क्या रैंकिंग थी आपको बताना है, सैंतीसवीं रैंकिंग थी, ठीक है, विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में। इसके जारीकर्ता कौन है? International Institute for Management and Development. Total कितने कंट्री हैं? 63 कंट्री जो है इसमें शामिल है। शीर्ष तीन देश कौन है? डेनमार्क है, स्विट्जरलैंड और सिंगापुर है। अंतिम देश कौन से है? वेनेजुएला है, Venezuela. 29 global peace index 2022 में भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो 135वीं है। कौन सी है? 135वीं है। इसको जारी कौन करता है? Institute for Economics and Peace जो है इसको जारी करता है ग्लोबल पीस इंडेक्स का। कौन सा एडिशन है? 16 एडिशन है। और बात किया जाए शीर्ष तीन देश कौन से हैं? आइसलैंड है, न्यूजीलैंड है और आयरलैंड है। अंतिम कौन है? अफगानिस्तान है, यमन है और सीरिया है। इंपॉर्टेंट है आपकी भारत की रैंकिंग, ठीक है, कितनी है? 135 स्कोर है। पिछले वर्ष जो है 138 थी, इस बार 135 है। और ये रहा हम लोग का थर्टी क्वेश्चन, पर्यावरण <clears throat> पर्यावरण निष्पादन सूचकांक में भारत की रैंकिंग कौन सी है? तो 180 है। कौन सी? 180 जो है भारत की रैंकिंग है। जारीकर्ता कौन है? विश्व आर्थिक मंच के सहयोग से ये एल व कोलंबिया विश्वविद्यालय। टोटल कंट्री इसमें कितने हैं? 180 कंट्री जो है शामिल है। भारत इस सूचकांक में सबसे नीचे 180वें स्थान पर है। ये देखिए, ये भारत के लिए बहुत ही गलत बात, 180वें स्थान पे पर्यावरण निष्पादन सूचकांक में। 2020 में भारत का स्थान एक सौ अड़सठवां था, लेकिन इस समय कौन सा है? 180वें स्थान पे।
और ये थर्टी वन क्वेश्चन और इसी के साथ आज समाप्त हो जाएगा। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में किस देश को प्रथम स्थान प्रदान किया गया है? तो नॉर्वे को। किसको? नॉर्वे को। जारी करता कौन है? रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर, ये जो है जारी करता है। और इसमें प्रथम स्थान किसको प्रदान किया गया है? प्रेस में। तो प्रेस में जो है किसको? नॉर्वे को। नॉर्वे को। कौन सा एडिशन है? बीसवां एडिशन है। टोटल कितने कंट्री शामिल हैं? 180। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा तो आप लोग के लिए भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो जाए। फोर्टी वन मिनट्स की हो चुकी हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।